Season four episode ten. हमें एक प्लेन दिखता है और उस प्लेन में Jesse, Gus और Mike सब बैठ रहे होते हैं। सब वो हाथ जाकर cartel को कुक कैसे करना है वो बताने वाले होते हैं। नेक्स्ट सीन में स्काइलर वॉल्टर को मैसेज छोड़ रही दिखती है। आज वॉल्टर जूनियर का बर्थडे होता है तो वो उसके लिए प्रेजेंट लाए हुए होते हैं, तो वो दोनों उसको हैप्पी बर्थडे करने वाले होते हैं। जब वॉल्टर जूनियर आता है तो वो वॉल्टर जूनियर से पूछती है कि तुम्हें ब्रेकफास्ट चाहिए या डायरेक्टली मैं तुम्हें लंच देता हूँ। तो वॉल्टर जूनियर उससे पैनकेक्स माँगता है, तो उसे बोलती है कि जाओ बाहर से जाकर एक न्यूज़पेपर लेकर आओ। जब वो न्यूज़पेपर लाने जाता है तो स्काइलर भी उसके साथ बाहर आती है और उसको उसकी गाड़ी दिखाती है। वॉल्टर जूनियर वो देखकर उतना एक्साइटेड नहीं होता, पर फिर भी बोलता है कि ये बहुत ही अच्छी है। स्काइलर उसके सर्फ बेनिफिट गाड़ी के उसको बोलकर बताती है और बोलती है कि क्या तुम्हें इसे ड्राइव करना है? तो वो बोलता है कि नहीं, मैं ज़रा हंग्री हूँ और फिर ब्रेकफास्ट करके मैं वहाँ जाने वाला हूँ। हाँ, नेक्स्ट सीन में हमें टेड सॉल के यहाँ दिखाया गया है। स्काइलर के पास बहुत ही पैसे हैं, जो वॉल्टर के जो पैसे हैं वो स्काइलर ने ही रखे हैं। तो अब वो सारे पैसे वो टेड को देने वाली है आईआरएस को पे करने के लिए, क्योंकि अगर आईआरएस ने इंक्वायरी की तो वॉल्टर के भी कवर फ्लैश हो सकता है, क्योंकि वो फ़ोन वगैरह टैप कर सकते हैं। तो इसलिए अब वो टेड को पैसे देने वाली है सॉल के थ्रू। सॉल फिर टेड को बैठने को बोलता है और बोलता है कि तुम्हारी जो एक आंट थी तो उसने तुम्हारे लिए बहुत सारे पैसे छोड़ कर रखे हैं। तो टेड बोलता है कि मेरी ऐसी एंट वगैरह कुछ भी नहीं है। तो सॉल उसे बोलता है कि जब तुम्हारे एंट मर गई तो उसने कुछ विल वगैरह नहीं छोड़ी थी, तो हम उसके जो सक्सेसर है उसको ढूंढ रहे थे। आठ साल हो गए पर हम उसे ढूंढ ही रहे थे। तुम्हारे फादर उसके सक्सेसर थे, पर अब तुम्हारे फादर भी मर चुके हैं, तो तुम्हें ये पैसे वगैरह मिलने वाले हैं। ये एक्चुअल में सिक्स हंड्रेड के है, तो ये अमाउंट होती है जो एक्चुअल में टेड को आईआरएस को पे करनी होती है। टेड ये सुनकर खुश हो जाता है। अब cartel के यहाँ सब पहुँच जाते हैं, Mike, Gus और Jesse, और फिर वो लैब में आते हैं। लैब में आकर वहाँ सब साइंटिस्ट होते हैं और Gus Jesse को इंट्रोड्यूस कराता है। उनका जो मेन साइंटिस्ट होता है वो बोलता है कि तुम्हारा कुक कौन है। जब वो Jesse को देखता है तब उसे बिलीव नहीं होता और उसे लगता है कि ये क्या कुक कर सकता है। फिर वो बोलता है कि स्टार्ट कर दो कुकिंग करना। Jesse वहाँ जाता है और उसे जो एसिड चाहिए होता है वो वहाँ नहीं होता। वो फिर Gus को बोलता है कि जो एसिड होता था वो हम डायरेक्टली बैरल से ले लेते थे, मुझे डायरेक्टली जो रेडी होता है उसे यूज़ करना आता है। फिर Gus उनके केमिस्ट को बोलता है हमें लगा था कि तुम ऑलरेडी उसको रेडी करके रखोगे। फिर वो केमिस्ट Gus को बोलता है तुम्हारा साइंटिस्ट ऐसा कैसा है, उसे सिर्फ वो एसिड भी बनाना नहीं आता, कोई भी कॉलेज का लड़का उस एसिड को बना लेगा। Jesse को पता चलता है कि उसके बारे में वो कुछ बोल रहा है, तो Jesse उसको गालियाँ देना स्टार्ट कर देता है। वो बोलता है कि तुम्हें अगर सही से करना होगा तो मैं ही तुम्हें सिखा सकता हूँ।
उस केमिस्ट को इंग्लिश भी आ रही होती है, फिर Jesse उससे डायरेक्टली बात करता है कि तुम्हारे बॉस ने मुझे इनवाइट किया है कि तुम्हें मैं सिखा सकूँ कि राइट वे से कैसे करना है। वॉल्टर जूनियर की बर्थडे पार्टी होती तो वहाँ भी वॉल्टर नहीं आता, तो वॉल्टर जूनियर परेशान होता है तो वो वॉल्टर के घर आ जाता है। वो बाहर आकर उसको मैसेज छोड़ता है कि तुम्हारी कार बाहर है तो तुम घर पर ही हो। वो बोलता है कि अगर तुम घर से बाहर नहीं आए तो मैं पुलिस को कॉल करने वाला हूँ। वॉल्टर फिर बाहर आ जाता है। वॉल्टर इंजर्ड होता है क्योंकि Jesse ने प्रीवियस एपिसोड में उसे बहुत मारा हुआ होता है। तो वॉल्टर जूनियर उसे कंसर्ट होता है और पूछता है कि ये क्या हुआ। तो वॉल्टर बोलता है कि मैं एक फ़ाइट में था। वो उसके मदर को कॉल करने वाला होता है, पर वॉल्टर बोलता है कि प्लीज़ उसे कॉल मत करो, वो और परेशान हो जाएगी। वॉल्टर फिर बोलता है कि ये मैं फ़ाइट में था और गैम्बलिंग में कर रहा था, इसलिए मुझे इसके बारे में बात नहीं करनी, ये तुम्हें हमारे बीच में ही रखना चाहिए। वॉल्टर फिर बोलता है कि मैंने एक बड़ी मिस्टेक कर दी है और वो रोने लगता है। फिर वॉल्टर जूनियर उसको ले जाता है और फिर से बेड में जाकर सुला देता है। अब जैसे सबको कुक कैसे करना है वो सिखा रहा होता है। लैब में वो दिन रात काम करते हैं और फिर जब कुकिंग हो जाती है तब वो उसकी प्योरिटी चेक करते हैं। प्योरिटी चेक करने के बाद वो 96% आती है। सब बहुत ही खुश हो जाते हैं। कार्टेल का जो एक आदमी होता है वो Jesse को बोलता है अच्छा हुआ कि ये सक्सेसफुल हो गया, ये आने वाले बहुत सारे कुक्स का ये फर्स्ट कुक जो था वो सक्सेसफुल रहा, यानी कि अब Jesse को वो वह वही रखने वाले हैं। नेक्स्ट सीन में कार वॉश पर स्काइलर से मिलने सॉल आता है। स्काइलर उसे बोलती है कि तुम यहाँ ऐसे नहीं आ सकते, हमारा कनेक्शन तुम एक्सपोज नहीं कर सकते। सॉल उसे बोलता है कि मुझे भी कार वॉश की ज़रूरत है तो इसलिए मैं आ सकता हूँ। सॉल फिर उसे बताता है कि जैसे तुमने मुझे बोला था वैसे मैंने टेड को पैसे सब दे दिए हैं, पर मुझे मेरे सस्पिशंस थे, तो मैंने क्या किया कि मैंने डायरेक्टली उसके जो बैंक रिकॉर्ड है वो निकाले और फिर मुझे पता चला कि जब मैंने उसे पैसे दिए तो उसके तुरंत वो जाकर उसने एक मर्सिडीज़ बाय कर ली। वो तुम्हारे पैसे आईआरएस को पे करने के लिए यूज़ नहीं करने वाला। ये सुनकर स्काइलर परेशान हो जाती है। नेक्स्ट दिन जब वॉल्टर उठता है तो उसे लगता है कि वॉल्टर जूनियर चला गया होगा, पर वॉल्टर जूनियर वही सोया हुआ होता है। वॉल्टर उसे जाकर उठाता है। फिर वॉल्टर उसे बताता है कि तुमने कल जो देखा जैसी मेरी हालत थी तो तुम्हें वैसे मुझे रिमेंबर नहीं करना है। उसे बोलता है कि मेरा कैंसर वापस भी आ सकता है और तुम्हें मुझे वैसे रिमेंबर नहीं करना है। फिर वो उसको एक स्टोरी बताता है कि मेरे फादर थे तो उनको भी मसल्स की एक प्रॉब्लम थी जो वॉल्टर जूनियर में आई हुई होती है। फिर वॉल्टर बोलता है कि वो मैं जब बहुत ही छोटा था उसी वक्त उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था और वो मर गए थे। मैं बहुत ही छोटा था तो इसलिए मेरी उनकी ज़्यादा मेमोरी नहीं थी, पर एक ही मेमोरी मुझे याद आती है तो वो है हॉस्पिटल में। वो मुझे देख रहे थे और वो मुझे इस तरह से दिख रहे थे कि उन्हें पता भी नहीं है कि मैं कौन हूँ। और मुझे मेरी पूरी लाइफ में वो सिर्फ उसी तरीके से याद आते हैं। मेरी जो मदर थी, मेरे रिलेटिव्स थे, वो मुझे हमेशा मेरे फादर के बारे में बोलते थे। उनकी एक इमेज वो क्रिएट करते थे मेरे माइंड में, पर मैं मेरे फादर को उस तरह से नहीं जानता। मैंने उन्हें एक्चुअल में जिस तरह से देखा था उसी तरह से मैं उसे जानता हूँ। तो फिर वो वाल्टर जूनियर को बोलता है कि कल तुमने मुझे जैसे देखा वो मेरी मेमोरी मुझे तुम्हारे लिए नहीं चाहिए। फिर वाल्टर जूनियर उसे बोलता है कि अगर वो भी मेमोरी मेरी तुम्हारी मेमोरी बन गई फिर भी उसमें कुछ बुरा नहीं होगा। वो बोलता है कि कल तुम एटलीस्ट ऑनेस्ट थे, जिस तरह से तुम इस प्रीवियस ईयर में रहे हो, तुम सब छुपा रहे हो और तुम डिस्टिंक्ट रह रहे हो, तो ये मेमोरीज अच्छी नहीं है। कल तुम ऑनेस्ट थे, तुम तुम्हारे वल्नरेबल सेल्फ में थे। अगर ये मेमोरी तुम्हारी मैं याद कर सकूँगा तो ये अच्छा होगा। फिर वो वॉल्टर जूनियर को बाहर छोड़ देता है और वॉल्टर जूनियर घर चला जाता है। फिर स्काइलर टेड को मिलने आती है। टेड उसे बताता है कि अब मैं बिजनेस फिर से स्टार्ट करने वाला हूँ, मुझे कैश का एक फ्लो मिला है और मैं सिर्फ मैं सोच रहा था कि मेरे जो क्लाइंट्स थे वो उन्हें मैं फिर से पालूँ और फिर से वो बिजनेस स्टार्ट करने वाला होता है। फिर स्काइलर उससे पूछती है कि क्या तुम आईआरएस को पे नहीं करने वाले? तो वो बोलता है एक प्रोफेशनल एडवाइस मैं लेना चाहता हूँ और उससे अगर मैं इससे बच सकूँगा तो मैं इससे बच जाऊँगा। तो स्काइलर उसे बोलती है कि तुम्हें उन्हें पे करना ही होगा, तुम इससे बच नहीं सकते। अगर तुम्हें बेस्ट वे चाहिए तो तुम उन्हें पे कर दो और तुम्हारा जो जेल होगा वो तुम्हें नहीं होगा। फिर स्काइलर उस पर प्रेशर डाल रही होती है तो टेड उसे बोलता है कि ये मेरे पैसे हैं, मैं इसे किसे भी खर्च करूँ तो इसमें तुम्हारा कोई भी लेना देना नहीं है, तुमने ही मुझसे रिलेशनशिप तोड़ दी है। फिर वो उसे जाने के लिए बोलता है। फिर वो उसे बोलती है कि तुम्हें कैसे वो सिक्स हंड्रेड के मिले, तुम्हारी कोई आंट थी जो तुम्हें वो दे जाएगी। फिर हमें नेक्स्ट सीन में कार्टेल का जो बॉस होता है डॉन इलाडियो, उसके घर पर माइक, Gus और Jesse दिखते हैं। इलाडियो ने ही Gus का जो पार्टनर होता है उसको मार दिया होता है। सब आने से पहले Jesse माइक से पूछता है कि क्या अब मुझे यही रुक जाना है, क्या यही प्लान था? तो माइक उसे बोलता है कि अगर हम जाएंगे तो सब तीनों घर जाएंगे, नहीं तो कोई भी यहाँ से नहीं जाने वाला। फिर डॉन इलाडियो और कार्टेल के जो अलग-अलग बॉस होते हैं वो सब वहाँ आते हैं। फिर इलाडियो Gus से मिलता है, उसको हग करता है और बोलता है कि तुम्हें बीस-बीस साल में तुम्हारी जगह तुम्हें बतानी पड़ती है। फिर वो Jesse को मिलता है और उसकी बहुत तारीफ करता है। वो बोलता है कि मेरे साइंटिस्ट के पास बहुत सारी कॉलेज डिग्रीज वगैरह है, पर वो तुम्हारे जैसा कुक नहीं कर सकते। फिर Gus ने डॉन इलाडियो के लिए एक स्पेशल अल्कोहल लाई हुई होती है, तो फिर वो बहुत ही खुश हो जाता है और बोलता है कि मुझे ये शेयर तो नहीं करनी चाहिए, पर आज सेलिब्रेशन है तो वो शेयर करने वाला है। फिर वो ड्रिंक्स बनाते हैं, सब cartel को और Gus को भी वो ड्रिंक्स दे रहे होते हैं, पर फिर वो Jesse को भी ड्रिंक दे रहा होता है। तो फिर वो बोलता है कि Jesse एक एडिक्ट है, तुम उसे ये ड्रिंक नहीं दे सकते और तुम्हें ये सोबर चाहिए अगर तुम्हें इससे कुछ भी कुक करवाना होगा तो। तो फिर डॉन इलाडियो उसको ड्रिंक नहीं देता। फिर वो सब चीयर्स करते हैं और डॉन इलाडियो वो पी नहीं रहा होता। फिर वो गस्ताओ को पीने के लिए बोलता है तो गस्ताओ उसे ड्रिंक करता है। फिर डॉन इलाडियो और सब cartel वो ड्रिंक पीते हैं। फिर डॉन इलाडियो बोलता है कि अब पार्टी स्टार्ट करनी चाहिए। वो बहुत सारी लड़कियों को बुलाते हैं, बहुत सारे डिशेस वगैरह, वो सब मज़े कर रहे होते हैं। फिर Gus डॉन इलाडियो को बोलता है कि मुझे टॉयलेट जाना है। जब वो टॉयलेट में जाता है तब वो उल्टी कर देता है, यानी कि उस अल्कोहल में जहर था। जब वो वापस आता है तब cartel के सब उस जहर से मर रहे होते हैं। वो डॉन इलाडियो भी वही मर जाता है। डॉन इलाडियो को बॉडीगार्ड होता है, उसको भी Mike मार देता है। फिर वो सब घर से बाहर निकलते हैं। इलाडियो के घर में इलाडियो के और भी आदमी होते हैं। फिर गस्ताओ उनको धमकी देता है, इलाडियो मर चुका है, अगर तुम्हें भी मरना है तो तुम घर से बाहर आओगे। तुम्हारा बॉस मर चुका है तो उसके लिए काम करने में अभी कोई भी पॉइंट नहीं रहा। वो बोलता है कि तुम्हारे तुम्हें जो भी कुछ चीज़ें मिले वो सब उठाकर तुम यहाँ से भाग जाओ। Mike Gus को गाड़ी में बैठा रहा होता है। फिर Gus पर एक गोली चल जाती है। वो गोली चलाने वाला डॉन सालामांका का नेफ्यू होता है। वही लास्ट नेफ्यू डॉन सालामांका का बचा हुआ होता है। तो Jesse फिर गन लेकर उसे भी मार देता है। Jesse Mike को भी गाड़ी में बैठाता है और वहाँ से उसे लेकर जाता है। यही ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है।